Hello friends, welcome to gardening with Hitesh. आज मैं आपसे अपने एक गार्डन की छोटी सी शॉपिंग शेयर करूंगा। कुछ मैंने जो है पॉट्स ख़रीदे हैं और कुछ मैंने सीजनल flowering plants ख़रीदे हैं। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं इन प्लास्टिक के पॉट्स। ये पॉट्स मैंने जो है बसंत पंचमी के मेले से लिए हैं। हमारे यहाँ जो है बसंत पंचमी का मेला लगता है, तो वहीं से मैंने ये प्लास्टिक के पॉट्स ख़रीदे हैं। और ये देखिए क्यूट से छोटे से पॉट हैं प्लास्टिक के। क्वालिटी भी इनकी जो है काफ़ी अच्छी है और सीजनल flowering plants के लिए अच्छे रहते हैं प्लास्टिक के पॉट्स। और ये जो मैंने है दस ख़रीदे थे और ये मुझे एक प्लांटर जो है दस रुपये का पड़ा था। और हंड्रेड के मैंने जो है टेन पॉट्स ख़रीदे थे और बाकी कुछ में मैंने जो है प्लांट्स लगा भी लिए हैं। और एक मैंने ये भी ख़रीदे हैं। ये इनका जो है डेप्थ भी काफ़ी है इनकी और इनकी विड्थ भी काफ़ी जो है अच्छी है। और ये देखिए नीचे इनके जो है चार छोटे छोटे स्टैंड भी है ताकि हमारा जो पानी है इजीली नीचे से ड्रेन आउट हो जाए। और डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा है, प्लास्टिक की क्वालिटी भी सेम ही है दोनों पॉट्स की। और ये जो है ये मैंने पांच पॉट्स ख़रीदे हैं और ये मुझे ट्वेंटी रुपीज़ ईच पड़ा है। ये भी मैंने हंड्रेड के जो हैं पांच पॉट्स ख़रीदे हैं। हंड्रेड के वो चार कह रहे थे तो मैंने हंड्रेड के उनसे पांच लिए हैं पॉट्स। और ये कुछ जो है मैंने flowering plants भी परचेज़ किए हैं। ये जो प्लांट आप देख रहे हैं ये निमेशिया का प्लांट है। बहुत ही छोटे छोटे फूल होते हैं इसके और बहुत ही देखने में सुंदर लगते हैं। और ये सारे ही प्लांट्स जो मैं आपको दिखाऊंगा ये सारे ही मैंने जो है गवर्नमेंट नर्सरी से ही परचेज़ किए हैं। ये प्लांट मैं अपनी लोकल नर्सरी से में, में भी जो है सर्च कर रहा था, लेकिन वहाँ से मुझे ये प्लांट्स नहीं मिले और गवर्नमेंट नर्सरी में मुझे ये दिख गए तो मैंने इन्हें परचेज़ कर लिया। तीन प्लांट्स मैंने ये ख़रीदे हैं। और कई बार जो है हमारी लोकल नर्सरी से में भी ऐसे प्लांट्स नहीं मिलते जो हमें गवर्नमेंट नर्सरी में मिल जाते हैं बहुत ही रीज़नेबल प्राइस पे। और एक मैंने जो है ये स्टॉक का प्लांट ख़रीदा है। स्टॉक के मैंने जो दो पहले प्लांट भी ख़रीदे थे उनमें जो है पिंक कलर निकला और ये वाइट कलर था, तो मैंने जो है इसे परचेज़ कर लिया देखते ही। और इनके फूलों में जो है बहुत ही हल्की हल्की खुशबू आती है, बहुत ही सुंदर। और देखिए बर्ड्स भी काफ़ी बनी हुई है। ये सारे जो हैं ऐसे उन्होंने पॉलीथीन में ही लगाए हुए हैं। और ये जो मैंने हैं चार प्लांट्स जो हैं phlox के ख़रीदे हैं और देखिए कितना बुशी प्लांट है। ऐसा लग रहा है जैसे एक ही पॉलीथीन में उन्होंने तीन से चार सैपलिंग लगाई हो। तो देखिए कितना बुशी प्लांट। तो मैंने इसके चार प्लांट्स परचेज़ कर लिए। और जो वो इसकी मिट्टी इतनी सॉफ्ट है, इतनी हल्की है, क्योंकि वहाँ जो है पत्तों की खाद वो बनाते हैं और पत्तों की खाद में ही मोस्टली उन्होंने जो है ज़्यादातर प्लांट्स अपने लगाए होते हैं।
तो ये सारे जितने भी प्लांट्स हैं ये मुझे टेन रुपीज़ ईच मिले हैं। सारे प्लांट्स जो है दस दस रुपये के ही मिले हैं मुझे पर प्लांट टेन रुपीज़ पड़ा है। पहले उन्होंने ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव में भी दिए हैं। अब सीज़न ऑफ होने वाला है तो उन्होंने जो है टेन रुपीज़ कर दिया है हर एक प्लांट का। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें।